चिमटा, ये लोहे का बना होता है। इसकी संरचना कुछ हद तक पक्कड़ के समान है, लेकिन उसके जबड़े में अंतर है। इसके जबड़े नुकीले होते हैं। इसके अलावा हैंडल के अंत में एक पायदान है। इसका उपयोग नाखून उठाने और पतली वस्तुओं को काटने के लिए भी किया जा सकता है। इससे कील खींचने में अधिक मेहनत लगती है। इसका आकार 150 मिमी से 200 मिमी तक होता है। इसे जंग लगने से बचाने के लिए रंग और तेल लगाना। हथौड़ा। नीचे बताए अनुसार हथौड़े तीन प्रकार के माने गए हैं। ए, क्रॉस पेन हथौड़ा, बी, बॉल पेन हथौड़ा, सी, एक्सट्रैक्टर हथौड़ा। आमतौर पर प्रत्येक प्रकार के हथौड़े का एक तरफ एक ही आकार होता है और यह आमतौर पर अंडाकार होता है, जबकि दूसरी तरफ का आकार अलग है, जिसे क्रॉस पैन हथौड़े में छपटा किया जाता है। बॉल पेन हथौड़े में गोल होता है और पास होना कार्य के आधार पर विभिन्न प्रकार के हथौड़ों का प्रयोग किया जाता है। जैसे क्रॉसपैन हथौड़े का उपयोग रिवेटिंग जैसे काम के लिए किया जाता है और एक्सट्रैक्टर हथौड़े का उपयोग बढ़ईगिरी के काम के लिए कीलों को चलाने और निकालने के लिए किया जाता है, जबकि बॉल पेन हथौड़े का उपयोग सामान्य कार्यों के लिए किया जाता है। हथौड़े का आकार उसके वजन से निर्धारित होता है, जो आमतौर पर वन क्वार्टर पाउंड राटा, one half pound, one pound, one and half pound, two pound और टू एंड हाफ पाउंड के आकार में उपलब्ध होते हैं। आमतौर पर क्रॉसपैन हथौड़े और एक्सट्रैक्टर हथौड़े वन एलबी तक के आकार में उपलब्ध होते हैं। mellet. हथौड़े का सिर आमतौर पर लोहे का बना होता है, लेकिन यदि इसका सिर लकड़ी या प्लास्टिक का बना हो तो इसे mellet कहा जाता है। इसका उपयोग विद्युत मशीनों को खोलने, कंडक्टरों को सीधा करने और रिवाइंडिंग के दौरान कॉइल को आकार देने आदि में किया जाता है। Mallet one pound, one and half pound या टू पाउंड आकार में उपलब्ध हैं। और chisel firmer दो सी वायरिंग कार्य के दौरान वायरिंग बोर्ड, ब्लॉक या बैटन के सिरों को काटने और ग्रूव करने के लिए अलग अलग आकार की छेनी होती है, जैसे मजबूत छेनी, जोड़ीदार छेनी, मोर्टिस छेनी। छेनी का आकार छेनी के ब्लेड की चौड़ाई से निर्धारित होता है। ये थ्री मिमी, टेन मिमी, फिफ्टीन मिमी, ट्वेंटी फाइव मिमी और थर्टी मिमी आकार में उपलब्ध है। ब्लेड कार्बन स्टील से बना है। एक अच्छे फ्रेम में एक तेज ब्लेड और एक मजबूत लकड़ी का हैंडल होना चाहिए। जिस आकार की नक्काशी करनी हो उसी आकार की छेनी का प्रयोग करना चाहिए।